तो प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे प्रतिरोधों के वर्ण कोड की, या यूँ कहो कि प्रतिरोध का जो वर्ण कोड होता है वो क्या होता है। तो ध्यान रखना कि किसी विद्युत या फिर कह लो कि इलेक्ट्रॉनिक जो परिपथ होते हैं, इसमें हमें अति उच्च प्रतिरोध के मान की ज़रूरत पड़ती है। मतलब इसमें हम कहेंगे कि जो प्रतिरोध लगाया जाता है उसका वैल्यू जो है मान अति उच्च होता है या कहो काफ़ी हद तक ज़्यादा होता है। और इसका जो हम कहेंगे कि कोड होता है वो वलय पट्टियों के रूप में बनाया जाता है, वलय पट्टियों के रूप में बनाया जाता है। और इनके ऊपर जो ये वलय टाइप की पट्टियाँ बनाई जाती हैं, मीन्स गोल गोल होती हैं, इनका हम क्या करते हैं डियर, मान ज्ञात कर लेते हैं। और इनका मान ज्ञात करके उस प्रतिरोध को क्या करते हैं, ज्ञात कर लेते हैं। और फिर हमें जितने प्रतिरोध के रजिस्टर की ज़रूरत होती है उस रजिस्टर को हम क्या करते हैं, अपने सर्किट में यूज कर लेते हैं। और बेसिकली ये रजिस्टर आपने देखे होंगे, अगर आपने नहीं देखे हैं तो हम यहाँ पर फ़ोटो के रूप में लगा देंगे, हम बाकी हम आपको मोबाइल से अपने दिखा रहे हैं डियर। आपने इस आकृति के ज़रूर देखे होंगे रजिस्टर, देखिए ढेर सारे सर्किटों में लगाए जाते हैं, इस प्रकार के आपने रजिस्टर देखे होंगे। हम आपको एक और इसकी इमेज दिखा रहे हैं, ये ये आपके वो रजिस्टर होते हैं, आप देख रहे हैं इन पर क्या होता है, बेसिकली चार वलय पट्टियां लगाई गई हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे डियर। इसमें जैसे कि देखिए एक दो तीन चार, यानी कि ए बी सी डी चार पट्टियां। ऐसे यहाँ पर भी आप देखिए चार चार पट्टियां, एक दो तीन चार यहाँ पर आपको दिखाई गई हैं, ठीक है। तो यही आपके हैं वो कार्बन रजिस्टर हैं। तो देखिए डियर, वही हमने यहाँ पर लिख रखा है। क्या हेडिंग लगाई है, प्रतिरोधों का वर्ण कोड क्या होता है। तो जैसा कि अभी हमने बताया था कि विद्युत या इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में क्या होते हैं, हमने कहा था कि बहुत उच्च या कहो अति उच्च मान के प्रतिरोध की ज़रूरत होती है, या कहो इन्हें हम लोग प्रयुक्त करते हैं, ठीक जैसा आप कहना चाहो। और हमने कहा था कि ये जो है वलय के रूप में, यानी कि ये कोड वलय या हमने कहा पट्टियों के समूह में क्या होते हैं, छपे होते हैं। जैसे कि आपने अभी अभी रजिस्टर पर देखा कि चार पट्टियां थी, हमने कहा वो पट्टियां कौन सी डियर थी, ए बी सी डी, चार पट्टियों के रूप में छपे होते हैं। फिर हमने क्या कहा था कि इन पट्टियों का हम क्या करते हैं, मान ज्ञात कर लेते हैं, जिससे हम प्रतिरोध का मान ज्ञात कर लेते हैं और आवश्यकता अनुसार हम क्या करते हैं, उसे यूज कर लेते हैं।
और कार्बन प्रतिरोधों पर सामान्यतः चार रंगीन पट्टियाँ होती हैं। अभी हमने आपको बताया था कि ए बी सी डी बनी होती हैं या होती हैं, जैसा कि हमने अपने इस चित्र में आपको दिखा रखा है, इसमें चार पट्टियाँ होती हैं। अब डियर ध्यान रखना, इन चार पट्टियों में जो ये आप पहली और दूसरी पट्टी देख रहे हैं, ये दो पट्टियाँ आप जो देख रहे हैं, ये वाली, ये अंक को प्रदर्शित करती हैं, यानी कि डिजिट को प्रदर्शित करती हैं। डियर किसको प्रदर्शित करती हैं? ये डिजिट को प्रदर्शित करती हैं। जबकि जो आप तीसरी पट्टी देख रहे हो, ये दशम गुणांक को प्रदर्शित करती है। दशम गुणांक या ऐसे कह लो कि दशमलव गुणांक को प्रदर्शित करती है। जबकि आप जो पट्टी डी देख रहे हैं, ये आपकी सहनशीलता या कहो सहन क्षमता को प्रदर्शित करता है। क्या डियर हमने कहा, ये जो है आपका सहनशीलता, ये किसको सहनशीलता या हमने क्या कहा कि सहन क्षमता यानी कि टॉलरेंस को क्या करता है, प्रदर्शित करता है। तो इसमें जो पहली दो पट्टियाँ डियर होती हैं वो किसको, अंक को प्रदर्शित करती हैं, जबकि जो तीसरी पट्टी सी होती है वो किसको, दशम गुणांक को, और तीसरी पट्टी जो होती है सहनशीलता को प्रदर्शित करती है। अभी जब हम आपको कुछ एग्जाम्पल इसके देंगे, न्यूमेरिकल हल करेंगे, तो ये आपको पूरी बात क्या होगी, क्लियर हो जाएगी। फिर तो देखो वही हमने लिख रखा है कि क्या ये जो ए और बी हैं, ये क्या है, वर्ण कोड ए तथा बी। तो ये बच्चा क्या अंकों को, हमने कहा अंक को व्यक्त करती हैं। तो वर्ण पट्टी ए और बी प्रतिरोधों के प्रथम दो सार्थक अंकों को, यानी कि पहला और दूसरा प्रथम दो सार्थक अंकों को व्यक्त करती हैं, वो भी किसमें, ओम में दिखाती हैं, यानी कि मात्रक क्या बनता है, ओम। फिर दूसरी बात, वर्ण कोड सी यानी कि पट्टी जो सी, तो अभी हमने कहा डियर ये दशम गुणांक क्या कहो, दशमलव गुणांक होता है। तो सी पट्टी जो है वो क्या होती है, सी पट्टी आपका दशम गुणक देता है। क्या डियर देता है, दशम गुणक देता है या कहो दशमलव गुणांक होता है, दशम गुणक देता है। इसका मतलब क्या है, अर्थात शून्यों की संख्या जो ए और बी के सार्थक अंक के बाद आती है। मतलब ए और बी पहले दो पट्टियाँ क्या थी, सार्थक अंक, और ए बी के बाद में कौन आता है, सी आती है। तो वही कह रहा है, अर्थात शून्यों की संख्या जो ए और बी सार्थक अंकों के बाद आती है। फिर आप देख रहे होंगे वर्ण कोड डी, मतलब ये चौथी पट्टी क्या बताती, तो अभी हमने कहा डियर चौथी पट्टी जो है सहन क्षमता या कहो सहनशीलता को प्रदर्शित करती है। तो अंतिम पट्टी डी त्रुटि को प्रतिशत में व्यक्त करती है, त्रुटि को किसमें, प्रतिशत में व्यक्त करती है। इस प्रकार जो यहाँ पर हम रेजिस्टेंस निकालने वाला सूत्र जिससे हम कहो कि रेजिस्टेंस का सूत्र निकालेंगे वो क्या बनेगा, हमने कहा पहली दो पट्टियां अंक के लिए ए बी और मल्टीप्लायर या कहो गुणे सी और प्लस माइनस सहन क्षमता यानी कि डी प्रतिशत, जहां डी हमने कहा सहनशीलता या डियर क्या कहो सहन क्षमता है। और यहाँ पर जो ये आप देख रहे हैं एक दो तीन चार पट्टियां, ये अंक दशमलव गुणांक और सहनशीलता को प्रदर्शित करती हैं। इनके अंक और हम कहेंगे कि घात वगैरह जो कुछ हमारे पास परसेंटेज है उसके लिए जो है एक शॉर्ट फॉर्म में फार्मूला होता है, वो आपको याद रखना है। ये डियर क्या है, सदैव याद रखना, B B Roy Great Britannia very good wife. क्या होता है, B B Roy Great Britannia very good wife. इसका मतलब क्या होता है ध्यान रखना, बी फॉर ब्लैक, फिर बी ब्राउन, फिर क्या है रॉय का आर से red, O for orange, Y for yellow, great for green, Britannia for blue, फिर वेरी वायलेट, फिर गुड का जी ले लीजिए तो जी मीन्स ग्रे, और फिर वाइफ से क्या ले लीजिए वाइट, और फिर इधर ये जो टॉलरेंस वाले गोल्ड, सिल्वर और नन, नन मतलब कोई कलर नहीं, अगर पट्टी पर कोई कलर नहीं है लास्ट में तो ये नन है, या कहो नो कलर, आप जैसा कहना चाहो कह सकते हो। तो ध्यान रखना डियर, पहली और दूसरी पट्टी के लिए ये नंबर, ब्लैक के लिए कितना होगा जीरो, ब्राउन के लिए एक, रेड के लिए दो, ऐसे ही आप देख रहे हैं नीचे उसके नंबर हमने लिख रखे हैं। ये अभी आपको समझ आएगा जब हम न्यूमेरिकल लेंगे। फिर उसके बाद में तीसरा गुणांक या कहो दशमलव गुणांक, दशमलव गुणांक मतलब ऐसे समझो 10 की घात के रूप में, तो अगर ब्लैक कलर है तो उसके लिए 10 की घात जीरो, फिर ब्राउन है तो 10 की घात एक, ऐसे ही आप देख रहे हैं लाइन से दिए हुए हैं। फिर प्रतिशत सहनशीलता, चौथी पट्टी हमने कहा सहनशीलता को क्या करती है डियर, व्यक्त करती है। जैसे कि गोल्ड, गोल्ड में कितना है प्लस माइनस पाँच प्रतिशत सहनशीलता होती है, सिल्वर के लिए प्लस माइनस दस परसेंट होती है, और नो कलर मतलब कोई कलर नहीं, इसके लिए जो सहनशीलता होती है वो डियर कितनी होती है बीस परसेंट होती है। कितनी डियर होती है, बीस परसेंट होती है। जैसे कि हम क्या करते हैं, हम अब आपको एक दो क्वेश्चन ले लेते हैं और एग्जाम्पल के रूप में दिखा देते हैं। जैसा डियर समझने के लिए हमें क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर एक, प्रश्न हम पूरा पढ़ रहे हैं, देखो क्या लिखा है। कार्बन प्रतिरोधों पर अंकित बैंडों का क्रम निम्नवत है। मतलब कार्बन प्रतिरोधों पर कोई आपको कार्बन प्रतिरोध, चलो हम बना लेते हैं, हमने कहा ये अपने पास थोड़ी देर के लिए हम मान लेते हैं ये क्या है, कोई कार्बन प्रतिरोध है।
एक ले लेते हैं। इस पर जो हमें कलर दिए गए हैं डियर, वो देखिए, जैसा कि आप तो एक बात तो जानते हैं, हम फटाफट बना देते हैं, चार पट्टियाँ ऐसे सिंपल फॉर्म में, एक दो तीन, हमने कहा ये चार पट्टियाँ बन गई। तो क्या लिखा है, कार्बन प्रतिरोधों पर अंकित बैंडों का क्रम निम्नवत है, प्रत्येक दशा में प्रतिरोध का मान तथा सहनशीलता ज्ञात कीजिए। प्रतिरोध का मान आपको ज्ञात करना है और सहनशीलता आपको ज्ञात करना है। तो डियर पहला प्रश्न दिया है, इसमें पट्टी है, पहली पट्टी देखो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन में दिया है ब्राउन ब्लैक ब्राउन गोल्ड, यानी कि पहली पट्टी क्या है डियर, ये है ब्राउन, आपकी क्या है, ये आपकी पहली पट्टी है ब्राउन। दूसरी पट्टी में दिया है आपको ब्लैक, क्या दिया है, ब्लैक। तीसरी पट्टी में आपको फिर डियर इसने क्या दे रखा है, देखो ब्राउन, क्या दे रखा है, ये आपको इसने दे रखा है ब्राउन। अगली पट्टी में इसने तुमको दे रखा है गोल्ड, क्या डियर दे रखा है, अगली पट्टी में इसने आपको दे रखा है गोल्ड। अब कह रहा है यहाँ पर जो है आपको रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालनी है। तो देखो ध्यान रखना, सीधे आप फार्मूला डाल दीजिए, रेजिस्टेंस का वैल्यू तो हम जानते हैं। चलो पहले हम एक काम करते हैं, धीरे धीरे काम करते हैं। तो हमने कहा था पहली और दूसरी जो पट्टी होगी, यानी कि ये पहली, इधर से दूसरी या तीसरी या चौथी, या कहो ए बी सी डी, आप जैसा कहना चाहो। तो अभी हमने कहा था कि ए और बी अंक को प्रदर्शित करते हैं। देखो ए और बी प्रतिरोधों के प्रथम दो सार्थक अंक को व्यक्त करती हैं। तो ए और बी, तो पहली और दूसरी पट्टी के लिए ये वाली आपकी सारणी दी है। तो पहले क्या है, ब्राउन, क्या है डियर, ब्राउन। तो यहाँ से आप देखिए आपके पास ब्राउन कहाँ दिया है, तो ब्राउन कहाँ है, एक नंबर पर, यानी कि ब्राउन के लिए यहाँ क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए। फिर दिया है ब्लैक, तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ब्लैक के लिए क्या है, जीरो है। क्या है डियर, ब्लैक के लिए जीरो। तो पहली और दूसरी का काम हो गया। अब तीसरी पट्टी के लिए है ब्राउन, क्या है तीसरी पट्टी के लिए, देखिए ब्राउन। तो ब्राउन में अब तीसरी पट्टी के दशमलव गुणांक को बताती है, तो तीसरी पट्टी के लिए कितना है, दस की घात एक, यानी कि यहाँ कितना आएगा, हमने कहा दस की घात एक। फिर क्या लिखा है, गोल्ड। अब यहाँ पर देखो आकर के गोल्ड, गोल्ड के लिए कितना है, प्लस माइनस पाँच प्रतिशत टॉलरेंस है। कितना है, प्लस माइनस का पाँच प्रतिशत है आपका टॉलरेंस। तो इस प्रकार आप देखेंगे ये क्या बनेगा। तो देखिए हमने अभी आपको फार्मूला बताया था कि ये आप याद रखना, इससे आपको और आसान पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं हो, चाहे आप ऐसे लिख करके जैसा चाहें कर सकते हैं। तो देखिए डियर, यहाँ पर हम इसका जब रेजिस्टेंस निकालेंगे तो ये आएगा आर बराबर कितना आएगा, ए, ए के कितना है वन, और उसके बाद में फिर क्या है ज़ीरो, क्या है? ज़ीरो। फिर कितना है? मल्टीप्लायर यानी कि मल्टीप्लाई कितना है? सी। तो सी आप देख रहे हैं कितना है? दस की घात एक। तो दस की घात एक का मतलब डियर दस की घात एक कहो या कह लो दस। फिर कितना है? प्लस माइनस डी प्रतिशत। तो डी कितना है? पाँच प्रतिशत। तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा? प्लस माइनस पाँच प्रतिशत। क्या हो जाएगा? प्लस माइनस पाँच प्रतिशत। अब अगर हम इसे और बढ़ाना चाहें तो हम इसे कुछ इस प्रकार से दिखाएंगे। आप देखिएगा ये डियर, इसे हम क्या कहेंगे? आर बराबर। ध्यान से देखिएगा, ये आपका कितना आया है? दस, और गुणे कितना है ये? दस की घात कितना है? एक है। इसका मतलब ये कितना हो जाएगा? तो दस की घात एक ये और दस की घात एक एक मतलब दो, दस की घात दो, और दस की घात दो का मतलब डियर कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये? सौ हो जाएगा। कितना हम इसको लिख सकते हैं? सौ, या कहो दस की घात दो ओम, और गुणे कितना है? प्लस माइनस पाँच परसेंट। तो सबसे पहले एक काम करो, इस सौ का क्या निकालो? पाँच प्रतिशत निकालो। अगर हम सौ का पाँच प्रतिशत निकालें तो सौ गुणे कितना बचेगा? पाँच बटे क्या बनेगा? सौ, यानी कि इसका डियर ये कितना आया? पाँच आया। कितना आया? पाँच। तो देखिए यहाँ कितना है? प्लस माइनस पाँच प्रतिशत। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो पाँच आया, इसका मतलब ये पाँच अधिक हो सकता है या पाँच कम हो सकता है। तो सौ से क्या अगर पाँच घट जाएगा तो क्या बचेगा डियर? पंचानबे। और सौ में अगर पाँच जुड़ेगा तो क्या हो जाएगा? एक सौ पाँच। यानी कि हम क्या कहेंगे कि ये जो प्रतिरोध है आर, ये पंचानबे से एक सौ पाँच के बीच में रहेगा, पंचानबे से एक सौ पाँच के बीच में रहेगा। तो आप समझ गए होंगे कि ये जो टॉलरेंस होता है प्रतिशत, ये क्या बताता है। ठीक है, सिंपल में आपको निकालना है तो आप क्या करिए, ये आपसे अगर नहीं पूछ रहा है, इतना आप नहीं निकालना चाहते हैं तो आप क्या करिए, यहीं पर निकाल करके क्या कर दीजिए, छोड़ दीजिए। कितना आया? आर बराबर दस गुणे दस की घात एक गुणे पाँच प्लस माइनस पाँच प्रतिशत। या और अगर आगे बढ़ाना चाहते हो तो दस की घात दो गुणे प्लस माइनस पाँच प्रतिशत लेके, और जैसा कि हम जानते हैं प्रतिरोध है तो डियर प्रतिरोध का जो मात्रक होता है वो क्या रहता है लाल? ओम रहता है। क्या रहता है? ओम रहता है। अब तो ये कितना आया? <clears throat> आपने देखा, हमने कहा सौ गुणे, हम इसे क्या ऐसे लिख दो, आर बराबर ये कितना एक एक दो अभी हमने कहा था, तो सौ और सौ और उसके बाद में प्लस माइनस कितना आएगा? पाँच प्रतिशत। आर बराबर क्या आ गया? सौ और प्लस माइनस पाँच प्रतिशत। फिर हम इसके बाद में अगला क्वेश्चन देखेंगे ये क्या है। तो देखो अगला क्वेश्चन जैसे इसने दे दिया yellow violet brown gold, yellow violet brown gold. थोड़ी देर के लिए चलो ये क्वेश्चन हम यहाँ पर लिख देते हैं। हमने क्या कहा डियर, हमें दिया है येलो, येलो और फिर येलो के बाद में कितना है वायलेट, वायलेट, और अगला डियर दिया है ब्राउन। क्या दिया है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ब्राउन, और फिर ब्राउन के बाद में दिया है सिल्वर। क्या दिया है, सिल्वर। तो जैसा कि आप जानते हैं, क्या जानते हैं, पहला है येलो, तो यहाँ पर पहला और दूसरा क्या अंक बताता है, तो पहला दूसरा यहाँ से देखो, तो यहाँ से येलो के लिए आप देख रहे हैं कितना है, चार है, तो यहाँ डियर हम क्या करेंगे, चार लिख लेंगे। फिर उसके बाद में देखिए क्या है, वायलेट सेकंड वाली पट्टी, तो वायलेट में देखो कितना है, सात दिया है, यानी कि इसके लिए सात हो गया। फिर डियर क्या है, आप देखिए ब्राउन, तो ब्राउन के लिए देखो मल्टीप्लायर में, यानी कि हम कहेंगे गुणांक में देखो क्या है, दस की घात कितना है, एक है, क्या है, तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे, दस की घात कितना कहेंगे, एक। फिर आप देखिए सिल्वर है, तो सिल्वर के लिए कितना है टॉलरेंस जो है, सहन क्षमता या सहनशीलता, प्लस माइनस दस प्रतिशत, तो यहाँ पर क्या आएगा, प्लस माइनस दस प्रतिशत, क्या आया, प्लस माइनस दस प्रतिशत। तो देखिए हम इसका आंसर यहाँ पर लिखे दे रहे हैं, तो फार्मूला रेजिस्टेंस का क्या होता है आप जानते हैं, आर बराबर, आर बराबर ये कितना हो जाएगा, यहाँ से आप देखिएगा पहले कितना, पहले दोनों ए और बी लिख लो, तो यानी कि चार और सात, फिर मल्टीप्लायर गुणे क्या होगा, गुणे सी, सी कितना है दस की घात एक, गुणे दस की घात एक, और फिर प्लस माइनस डियर कितना है आपके पास, आप देख पा रहे होंगे दस प्रतिशत, कितना है दस प्रतिशत। अब दस की घात एक का मतलब कितना है, दस की घात का एक का मतलब दस, यानी कि हम इसी को क्या कह सकते हैं, आर बराबर ये कह सकते हैं चार सौ सत्तर प्लस माइनस क्या कह सकते हैं दस परसेंट, प्लस माइनस क्या कह सकते हैं दस परसेंट। और अगर टॉलरेंस के टर्म्स में आपको निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, चार सौ सत्तर का पहले क्या निकालोगे दस परसेंट, चार सौ सत्तर का डियर क्या निकालोगे दस परसेंट। देखिए आप ऐसे हम ये कह रहे हैं चार सौ सत्तर और गुणे दस बटे ये क्या बन जाएगा सौ, जब इसका जीरो जीरो क्या हुआ ये कट गया, तो यहाँ से आप देखिए ये बचा क्या सैंतालीस बचा, क्या बना सैंतालीस। तो अब सैंतालीस इसमें एक बार क्या करेंगे घटा लेंगे और सैंतालीस एक बार जोड़ लेंगे, फिर जितना आएगा हम कहेंगे इतने से इतने के बीच में इसका मान होगा। ठीक है, अब इसके बाद में फिर हम अगला क्वेश्चन आपका देख लेते हैं। ये है हमारा कुछ इस प्रकार है, देखिएगा ये डियर हमें दिया है एक कार्बन प्रतिरोध चौहत्तर किलो ओम का है। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, क्वेश्चन है हम यहाँ पर लिखे दे रहे हैं कि एक कार्बन प्रतिरोध चौहत्तर किलो ओम का है। प्रश्न कह रहा है एक कार्बन प्रतिरोध, एक कार्बन प्रतिरोध एक कार्बन प्रतिरोध कितना है? चौहत्तर किलो ओम का है, चौहत्तर किलो ओम का है, चौहत्तर किलो ओम का है। इस बैंड पर रंगों का क्रम क्या होगा? इस बैंड पर, इस बैंड पर, इस बैंड पर रंगों का क्रम क्या होगा? इस बैंड पर रंगों का क्रम क्या होगा? रंगों का क्रम निकालना है। तो देखिए कोई नई बात नहीं है, बहुत आसान है। अब तुम सोच रहे हो बहुत आसान क्या है, तो सबसे पहले किलो ओम को ओम में बनाओ। तो बच्चा जैसा कि हम जानते हैं कि एक किलो ओम बराबर एक हज़ार ओम, तो चौहत्तर किलो ओम को जब ओम में बनाओगे तो ये क्या हो जाएगा, चौहत्तर गुणे कितना हो जाएगा, एक दो तीन, ये हो गया, या कहो चौहत्तर हजार ओम हो गया। कितना हो गया, चौहत्तर हजार ओम हो गया, ठीक है। या फिर आप क्या कहो, चौहत्तर गुणे एक हजार, और ये किसमें हो गया, ओम में। अब ध्यान से डियर देखना, चौहत्तर तो वैसे उठा लो, और गुणे ये कितना दिया, एक हजार का मतलब है ये दस की घात कितना तुमको दिया है, तीन दिया है। कितना दिया है, दस की घात तीन दिया है। तो अब यहाँ से हमसे ये कलर पूछ रहा है कि इस बैंड पर रंगों का क्रम क्या होगा। तो सबसे पहले रंगों का क्रम कैसे पता चलाएंगे, पहले कितना दिया है, सात, तो यहाँ देखो आकर के सात है कहाँ, सात का मतलब है वायलेट। क्या डियर आपको दिया है, वायलेट। तो इसका कौन सा कलर होगा आपका, ये होगा पहला वायलेट। क्या हो गया, वायलेट। फिर सात के बाद में क्या दिया है, चौहत्तर है, यानी कि चार, तो चार पर देखो क्या है, येलो। क्या है, येलो, तो ये हो गया येलो। फिर है कितना, दस की घात तीन, तो दस की घात तीन यहां ढूंढो क्या है, ऑरेंज। क्या है, ऑरेंज। तो क्या बनेगा, ऑरेंज। यानी कि पूछ रहा है इस बैंड, क्या पूछ रहा है डियर, कि इस बैंड पर रंगों का क्रम, तो क्या होगा, वायलेट, येलो और क्या होगा आपका, ऑरेंज होगा। क्या होगा, वायलेट, येलो और आपका ऑरेंज रहेगा, ठीक है। तो आपको समझ आ गया होगा। तो ये बहुत आसान है। तो यही बच्चा हमारा था प्रतिरोधों का वर्ण कोड। तो हम एक बार आप चाहो तो पुनः देख लेते हैं क्या हमने कहा कि विद-, किसी विद्युत या इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में उच्च मान के प्रतिरोधों की आवश्यकता होती है या कहो प्रयोग किए जाते हैं, और ये कैसे कोड वलय के रूप में होते हैं। सामान्य रूप से इसमें चार पट्टियां होती हैं, कौन सी, एक दो तीन चार, यानी कि ए बी सी डी। तो इस प्रकार इनको सीधे रेजिस्टेंस को ज्ञात करने के लिए इनका जो फार्मूला होता है वो आर बराबर कितना रहता है, ए बी गुणे C plus minus D percent. यहाँ पर डी क्या है, सहनशीलता है। सी क्या है आपका, सी जो डियर है वो क्या दशम गुणांक है या कहो दशम गुणक है या दशमलव गुणांक है, और ए बी क्या है, प्रथम दो सार्थक अंक हैं या यूं कहो कि डिजिट हैं। फिर हमें मेनली इसका एक सूत्र याद रखना है, क्या, B B Roy Great Britannia very good wife. और यहाँ से लिख करके अब देखिए आप बी फॉर ब्लैक ब्राउन ऐसे लिखते चले जाना है। फिर फार्मूले में हमें कुछ नया लिखना ही नहीं, zero one two three four five six seven eight nine, इसमें क्या है, ये तो परमानेंट याद रहेंगे। दस की घात जीरो वही फिर वन टू थ्री फोर, और इधर से पाँच दस बीस, ये इतना ध्यान रखना। और इसके बाद में कोई भी क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में एक नंबर का आ जाए फटाक से आप टाप देना। तो ये बच्चा हमारा क्या था, प्रतिरोधों का वर्ण कोड। तो बच्चों हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको समझ आ गया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको समझ आ गया है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।